तीन चरणों में 200 सीटें मिलने का दावा, बीजेपी को किन राज्यों से है 400 पार की उम्मीद? राहुल गांधी को मिल रही हैं सिर्फ 20 सीटें। चौथे चरण में बीजेपी बनाएगी रिकॉर्ड। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप देख रहे हैं capital tv की स्पेशल स्टोरी। lok sabha chunav का चौथा चरण 13 मई को है। अब तक हुए तीन चरणों के चुनाव में आधे से ज्यादा यानी दो सौ तिरासी सीटों पर वोटिंग पूरी हो चुकी है। बीजेपी इस चुनाव में एनडीए के लिए यहां पर 400 से ज्यादा सीटें जीतने का लक्ष्य लेकर चल रही है। उसका दावा है कि वो अब तक 200 के करीब सीटों में आगे हो चुकी है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अंग्रेजी अखबार Economic Times को एक इंटरव्यू दिया है, जिसमें उन्होंने बड़ा दावा किया है कि अभी तक हुए तीन चरणों के चुनाव में उनके गठबंधन को 175 से 200 तक सीटें मिलनी चाहिए। इसके साथ ही वो 400 पार के लक्ष्य पर भी कायम है। उन्होंने बताया कि किन राज्यों में बीजेपी काफी अच्छा प्रदर्शन करने जा रही है। अमित शाह ने कहा है, अभी एकदम से तीन चरणों का आकलन करना मुश्किल है। तीसरे चरण में तो मैं अपने ही चुनाव में व्यस्त था, लेकिन मुझे विश्वास है कि सभी तीनों चरणों को मिलाकर जोड़ें तो हमें 175 से 200 सीटों की रेंज में होना चाहिए। इसलिए हाँ, इस चुनाव में 400 पार होगा। अमित शाह के इस ऐलान के बाद विपक्ष में हड़कंप मचा है। विपक्ष पहले ही अपने अस्तित्व, खासतौर से कांग्रेस खुद को बचाने की लड़ाई लड़ रही है और इस तरह शाह के इस दावे से कांग्रेस में मची भगदड़ और तेज होने वाली है। 2024 चुनाव में अमित शाह गुजरात की गांधीनगर लोकसभा सीट से दूसरी बार चुनाव लड़ रहे हैं। इस सीट पर 7 मई को वोट डाले जा चुके हैं। अब बाकी बचे चरणों के लिए शाह एक खास रणनीति के तहत आगे बढ़ रहे हैं। इस चुनाव में बीजेपी को किन राज्यों में फायदा मिलना है या अच्छी सफलता की उम्मीद नजर आ रही है, इसके बारे में अमित शाह ने कहा है कि उन्हें पंजाब में फायदा मिलेगा, भले ही ये सांकेतिक हो, लेकिन अच्छी शुरुआत होगी। उन्होंने पूर्वोत्तर में अपनी संख्या कायम रखने का भी भरोसा जताया, लेकिन उन्होंने पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश में बड़ी बढ़त मिलने का दावा किया है। उन्होंने उत्तर प्रदेश में और भी सीटें बढ़ने की बात कही है। तमिलनाडु और केरल के लिए उनका कहना है कि इन दोनों राज्यों में बीजेपी का वोट शेयर तो बढ़ेगा ही, उसे सीटें भी मिलेंगी। कांग्रेस मैनिफेस्टो पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हमले पर विपक्ष की आलोचना को लेकर उनका कहना है, अगर कांग्रेस कहती है कि वो इस देश में पर्सनल लॉ लाएगी तो किसी भी पंथ निरपेक्ष समाज को इस पर बहस करनी चाहिए। मैं सेकुलर शब्द नहीं उपयोग करता, लेकिन किसी भी पंथ निरपेक्ष देश में धर्म के आधार पर कानून कैसे लागू किया जा सकता है। अमित शाह ने कहा, क्या यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी यूसीसी होना चाहिए या नहीं? अगर कोई कहता है कि ये चर्चा सांप्रदायिक आधार पर है तो मैं कहता हूं ये सांप्रदायिक लाइन पर नहीं है। अपने संविधान में धार्मिक आधार पर आरक्षण का कोई प्रावधान नहीं है।
अब अगर कोई राजनीतिक दल कहता है कि हम धार्मिक आधार पर आरक्षण का प्रावधान करेंगे तो हम इससे सहमत नहीं हैं। हमने जनता के सामने ये स्पष्ट कर दिया है कि लोकसभा की 543 सीटों में से बाकी बची सीटों पर अगले चार चरणों में 13 मई, 20 मई, 25 मई और 1 जून को चुनाव होने हैं। वोटों की गिनती 4 जून को होगी। बाकी बचे चरणों में चौथा चरण कई मायनों में काफी खास है। चौथे चरण में 13 मई को 10 राज्यों की छियानवे सीटों पर मतदान होगा, जिसमें आंध्र प्रदेश की 25, बिहार की 5, झारखंड की 4, मध्य प्रदेश की 8, महाराष्ट्र की 11, ओडिशा की 4, तेलंगाना की 17, यूपी की 13, पश्चिम बंगाल की 8 और जम्मू कश्मीर की एक सीट शामिल है। चौथे चरण की वोटिंग के साथ आंध्र प्रदेश में आम चुनाव खत्म हो जाएगा और इसके अलावा मध्य प्रदेश और तेलंगाना जैसे राज्यों में भी चुनाव संपन्न हो जाएगा। चौथे चरण के बाद कुल 18 राज्य और 4 केंद्र शासित प्रदेशों में आम चुनाव की वोटिंग खत्म हो जाएगी। चौथे चरण में जिन प्रमुख उम्मीदवारों पर नजर रहेगी उनमें तेलंगाना के हैदराबाद से बीजेपी की माधवी लता, एआईएमआईएम के असदुद्दीन ओवैसी, करीमनगर से बंदी संजय कुमार, लखीमपुर खीरी से केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी, कन्नौज से सपा से अखिलेश यादव, बिहार के बेगूसराय से गिरिराज सिंह, उजियारपुर से केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय, मुंगेर से जेडीयू के पूर्व अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह उर्फ लल्लन, आंध्र प्रदेश के कडप्पा से वाई एस शर्मिला, झारखंड के खूंटी से अर्जुन मुंडा, पश्चिम बंगाल के आसनसोल से शत्रुघ्न सिन्हा, बहरामपुर से अधीर रंजन चौधरी और यूसुफ पठान का नाम शामिल है। चार चरण के बाद तीन सौ उनासी सीटों पर हो जाएगा मतदान। कुल 543 सीटों पर आम चुनाव में वोटिंग हो रही है। पहले चरण में 102, दूसरे में 88 और तीसरे चरण में तिरानवे लोकसभा सीटों पर मतदान हो चुका है। तीसरे चरण तक दो सौ तिरासी सीटों पर मतदान हो गया है। चौथे चरण में छियानवे सीटों पर वोटिंग होगी। 13 मई तक कुल तीन सौ उनासी सीटों पर मतदान पूरा हो जाएगा, यानी बाकी तीन चरणों में एक सौ चौसठ सीटों पर मतदान करवाया जाएगा। तीसरे चरण तक इन प्रदेशों में वोटिंग खत्म। इससे पहले तीसरे चरण तक राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, केरल, मेघालय, तमिलनाडु, मिजोरम, नागालैंड, उत्तराखंड, त्रिपुरा, अंडमान निकोबार, पुडुचेरी, लक्षद्वीप, सिक्किम, त्रिपुरा, असम, गोवा, दादरा नगर हवेली, दमन दीव में चुनाव खत्म हो जाएगा। अनंतनाग राजौरी सीट पर वोटिंग टल गई है, वहां 25 मई को मतदान होगा और मध्य प्रदेश के बैतूल में जहां चुनाव सामग्री में आग लग गई थी वहां 10 मई को फिर से वोटिंग होगी। उसके बाद पांचवें चरण में 20 मई को और छठे चरण में 25 मई को और सातवें चरण में 1 जून को मतदान होगा। वहीं बीजेपी के 400 पार के नारे को लेकर भी अमित शाह ने बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है, आकलन बता दिया, बाकी आप 4 जून को अपने चैनल पर बताइएगा। तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरल में हमारा संगठन अब काफी बड़ा है। हम 400 पार निश्चित रूप से करेंगे, ये बात आप लिख लीजिए। 4 जून को ये बात साबित हो जाएगी। हमने हमारा संकल्प पत्र देश के आगे रखा है, हमारे जितने भी वादे हैं हम उन्हें पूरा करेंगे। Lok Sabha chunav के बीच राजनीतिक दलों के नेताओं के पाला बदलने की भी होड़ मची है। हालाँकि पार्टी छोड़ने वाले ज्यादातर नेता कांग्रेस पार्टी से जुड़े हैं। उनकी प्राथमिकता बीजेपी में शामिल होना है। अपनी पार्टी को अलविदा क्यों कह रहे हैं ये नेता? कई बड़े चेहरे हैं जो बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। उन्होंने ये भी बता दिया है कि उन्हें पार्टी या शीर्ष नेतृत्व से कोई शिकायत नहीं है।
सियासत के जानकार खुद ही ये सवाल भी उठाते हैं कि क्या मोदी के 400 पार के नारे ने कांग्रेस के सिपह सालारों में भगदड़ तो नहीं मचा दी है। कांग्रेस के मजबूत नेताओं को लगता है कि केंद्र में तीसरी बार बीजेपी ही आ रही है। ऐसे में अगर वो अपनी सीट जीत लेते हैं तो उन्हें विपक्ष में ही बैठना पड़ेगा। कांग्रेस छोड़ बीजेपी में शामिल हुए तीन बार के सांसद रवनीत सिंह बिट्टू ने भी कहा, लंबे समय तक विपक्ष में बैठे रहेंगे तो अपने क्षेत्र का विकास कैसे कराएँगे। दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी की राजनीति को करीबी से समझने वाले राजनीतिक पंडित कह रहे हैं कि मौजूदा राजनीतिक हालात में विश्वास और विचारधारा की डोर टूट रही है। नेताओं के पाला बदलने के पीछे यही एक बड़ी वजह है। पंजाब में कांग्रेस के तीन बार के सांसद रहे रवनीत सिंह बिट्टू से उनके कांग्रेस छोड़ने की वजह पूछी गई तो उन्होंने साफ कहा कि मुझे किसी से कोई शिकायत नहीं है, ना पार्टी से ना ही शीर्ष नेतृत्व से। हमें अपने क्षेत्र के लोगों को भी जवाब देना होता है। कब तक विपक्ष में बैठे रहेंगे, संसद में बोलते रहेंगे, क्षेत्र का विकास तो बाधित हो जाता है। लोगों का ही कहना है कि 2024 में तो मोदी ही आ रहे हैं। इससे लोगों को भी उम्मीद बन जाती है कि उनका नेता अगर संसद में पहुंचता है तो विकास की राह जो है वो प्रशस्त होगी। इससे पहले 14 मार्च को पंजाब कांग्रेस की सांसद परनीत कौर ने भी बीजेपी ज्वाइन कर ली थी। पिछले हफ्ता यहाँ पर हरियाणा में कांग्रेस पार्टी के दो बार के सांसद रहे नवीन जिंदल भी बीजेपी ज्वाइन कर चुके हैं। उन्होंने कांग्रेस के प्रति कोई विरोधी बयान नहीं दिया। पंजाब में आम आदमी पार्टी सांसद सुशील कुमार रिंकू भी बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। यह हाल पंजाब का है। बात अगर मध्य प्रदेश की करें तो जनवरी 2024 से लेकर यहाँ पर मार्च तक कांग्रेस के करीब 8000 नेता और कार्यकर्ता बीजेपी में शामिल हो चुके हैं और मई आते आते 4 लाख कार्यकर्ता बीजेपी में शामिल हो गए। इनमें पूर्व केंद्रीय मंत्री सुरेश पचौरी, पूर्व सांसद गजेंद्र सिंह, पूर्व विधायक संजय शुक्ला, विशाल पटेल, अर्जुन पालिया, दिनेश अहिरवार और अभी यहाँ पर जिस तरह से जो इंदौर के जो कांग्रेस उम्मीदवार थे वो भी बीजेपी में शामिल। इसी तरह से राजस्थान में 10 मार्च को कांग्रेस पार्टी के 25 दिग्गज नेता बीजेपी में शामिल हो गए। इनमें लालचंद कटारिया, राजेंद्र यादव, लाल बैरवा और रिचपाल मिर्धा का नाम शामिल है। लालचंद कटारिया तो अशोक गहलोत सरकार में कृषि और पशुपालन मंत्री रहे। वो जयपुर ग्रामीण सीट से सांसद रहे, यूपीए टू में मंत्री भी रहे थे। राजनीतिक विशेषज्ञ कहते हैं कि रवनीत सिंह बिट्टू का बयान काफी कुछ कहता है, उसे कांग्रेस पार्टी को गंभीरता से लेना चाहिए। ऐसे हालात में दूसरे नेताओं के साथ भी ये संभावित है। कांग्रेस में आखिर ऐसी भगदड़ मची क्यों है? इसके पीछे की वजह कांग्रेस पार्टी का नेतृत्व है। पार्टी में अविश्वास की भावना क्यों पनपी? जिस विचारधारा का दम कांग्रेस पार्टी भरती है, आज उसके नेता उससे दूर क्यों जा रहे हैं? दमदार नेताओं का अपना सियासी भविष्य क्यों अंधकार में नजर आने लगा है? पार्टी का शीर्ष नेतृत्व अपने नेताओं में विश्वास पैदा क्यों नहीं कर पा रहा है? बतौर यहाँ पर जो राजनीतिक पंडित हैं वो कहते हैं कि पहले ऐसे अवसर आए हैं जब कांग्रेस पार्टी सत्ता से बाहर हुई थी, लेकिन चुनाव के मौके पर पार्टी के नेताओं में ऐसी भगदड़ कभी नहीं देखी गई। वजह उस वक्त नेताओं में पार्टी को लेकर यह भरोसा था कि दोबारा से लड़ेंगे और जीतेंगे। अब वो भरोसा टूट चुका है।
बीजेपी ने जिस भरोसे के साथ इस बार 400 पार का संदेश जनता में दिया है, वो काम कर रहा है। लोगों के जहन में ये सवाल उठता है कि इस बार बीजेपी को विपक्ष किस तरह टक्कर देगा। इंडिया अलायंस का बिखरना और बीजेपी का आक्रामक चुनाव प्रचार, इन सब के बीच कांग्रेस नेताओं को लगता है कि केंद्र में विपक्ष कमजोर पड़ चुका है और यहाँ पर नेताओं के लिए अब विचारधारा की लड़ाई कोई मायने नहीं रखती। वो फौरी तौर पर सिर्फ फायदा चाहते हैं, जिसके जरिए वो अपने क्षेत्र के साथ भी न्याय कर सकते हैं, जिसने उन्हें अपने बहुमत से चुनकर संसद में भेजा है। पार्टी नेतृत्व पर नेताओं का विश्वास पहले जैसा नहीं रहा। कांग्रेस पार्टी के भीतर ही किसी मुद्दे पर दो गुट खड़े हो जाते हैं। आर्टिकल 370 पर पार्टी में मतभेद था, अब राहुल गांधी के जातिगत जनगणना के राग पर भी मतभेद रहा और राम मंदिर के मुद्दे पर भी यहाँ पर पार्टी बटी हुई नजर आई। यानी कि यहाँ पर अब पार्टी के ऊपर कांग्रेस नेताओं, कार्यकर्ताओं का कोई भरोसा नहीं है। नतीजा पार्टी में भगदड़ मच चुकी है और जिस तरह से बीजेपी ने 400 पार का नारा दिया है, उसका दबाव कांग्रेस पर साफ दिखता है। स्पेशल स्टोरी में इतना ही। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital tv को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।